तो मार्वल यूनिवर्स की शुरुआत होती है Iron Man se. इस फिल्म का आना और बॉक्स ऑफिस पर सफल होना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि इस मूवी के बाद ही मार्वल यूनिवर्स आगे बढ़ पाया। तो फिल्म की शुरुआत होती है अफगानिस्तान से, जहाँ के एक रास्ते पर अमेरिकन मिलिट्री का एक ग्रुप जा रहा होता है। इस ग्रुप में एक ऐसा शख्स भी होता है जो ना ही सोल्जर है, वो ना ही आर्मी की किसी पोस्ट को रन करता है। दरअसल इस इंसान का नाम है टोनी स्टार्क, जो इंटेलिजेंट टेक्नोलॉजी से प्यार करता है, आर्मी के लिए वेपन्स बनाता है और एक प्ले बॉय भी होता है। टोनी स्टार्क के पिता हावर्ड स्टार्क की मौत के बाद उनकी कंपनी को ओबडाया ने संभाला, पर जब टोनी 21 साल का हुआ तब उसने अपनी पिता की कंपनी का कंट्रोल अपने हाथों में लिया। अपने तेज दिमाग के चलते टोनी स्टार्क ने डूबती हुई कंपनी को बचा लिया। कंपनी का सबसे ज़्यादा मुनाफा हथियार यानी कि वेपन्स बनाकर आता है। टोनी स्टार्क की ये कंपनी यूएसए की आर्मी के लिए हथियार बनाने का काम करती है और उन्हें बेचती आई है। अब वापस आते हैं टोनी स्टार्क पर, जिसका अपना कोई नहीं होता, उसकी फैमिली का कोई भी मेंबर जिंदा नहीं होता। टोनी की बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी ज़रूरतों का ध्यान पेपर पॉट्स रखती है। पेपर को टोनी स्टार्क की पर्सनल असिस्टेंट भी कहा जा सकता है। रही बात टोनी के दोस्तों की, तो उसमें बस जेम्स रोड्स आते हैं, जो कि आर्मी में ही एक बड़ी पोस्ट पर होते हैं। टोनी स्टार्क की लैब उसके घर के बेसमेंट में ही बनी होती है, जहां उसकी मदद के लिए एक वर्चुअल असिस्टेंट होता है जिसका नाम जार्विस है। एनीवे, वापस आते हैं अफगानिस्तान की रोड पर। टोनी स्टार्क अभी अभी एक मिसाइल का डेमोन्स्ट्रेशन दिखाकर अपने वतन यूएसए की तरफ वापस जा रहा होता है। इस मिसाइल का नाम है जेरिको और ये अब तक की सबसे पावरफुल मिसाइल में से एक है। एयरपोर्ट जाने के रास्ते में अचानक से इस ग्रुप पर हमला कर दिया जाता है और टोनी स्टार्क घायल होने के साथ साथ अगवा भी कर लिया जाता है। इस हमले को अंजाम दिया था टेन रिंग्स नाम के एक टेररिस्ट ग्रुप ने। टेन रिंग्स वालों ने इतना जानलेवा हमला किया था कि टोनी की छाती में मिसाइल के छोटे छोटे टुकड़े घुस चुके होते हैं। इन टुकड़ों को दिल तक पहुंचने से रोकने के लिए टोनी की छाती में एक इलेक्ट्रोमैग्नेट लगाना पड़ता है। इस बड़े से मैग्नेट को एक अच्छी खासी बैटरी से पावर दी जा रही होती है। मैग्नेट को लगाने का काम येंसन नामक एक डॉक्टर ने किया होता है। इसे भी टेन रिंग्स वालों ने किडनैप कर रखा होता है। टेन रिंग्स का एक बॉस होता है जिसका नाम याजा होता है और उसकी डिमांड टोनी से ये होती है कि टोनी को जेरिको मिसाइल उसे बनाकर देनी होगी। पहले तो टोनी इस ऑफर को मना कर देता है क्योंकि वो नहीं चाहता कि इतना पावरफुल वेपन टेन रिंग्स जैसे टेररिस्ट के पास जाए। टोनी स्टार्क ये भी नोटिस करता है कि उसके कई और हथियार वहाँ पहले से ही पड़े होते हैं। खैर, येंसेन टोनी को कन्विंस कर लेता है जेरिको मिसाइल बनाने के लिए। टोनी इसके लिए मान जाता है क्योंकि अगर वो मिसाइल नहीं बना कर देगा तो टेन रिंग्स वाले उसे मार देंगे, और अगर वो सिर्फ बैठा रहा और ख़ुद को आज़ाद करने के लिए कुछ नहीं किया तो उसकी छाती के अंदर छिपे छर्रे ही उसे मार देंगे। टोनी और येंसेन टेन रिंग्स की तलवार के नीचे काम करने लगते हैं।
टोनी के बहुत से हथियारों में पैलेडियम यूज़ किया गया है, खास करके मिसाइल्स में। तो होता यह है कि टोनी हर एक मिसाइल से पैलेडियम निकाल लेता है और एक ऐसा इन्वेंशन करता है जो उस इलेक्ट्रोमैग्नेट को रिप्लेस करेगा। सीधे शब्दों में टोनी एक आर्क रिएक्टर बनाता है जो कभी ना खत्म होने वाली ऊर्जा देता है, यानी कि चलता फिरता पावर हाउस। अब कमाल की बात यह है कि इस आर्क रिएक्टर का एक बड़ा वर्जन टोनी की कंपनी में भी लगा होता है, जिसे टोनी के पिता हावर्ड स्टार्क ने बनाया था। अब आते हैं टेन रिंग्स पर, जिसे ये लग रहा होता है कि टोनी और येनसेन मिलकर जेरिको मिसाइल बना रहे हैं, पर असल बात तो यह है कि टोनी एक लोहे का सूट बना रहा होता है जिसे आर्क रिएक्टर पावर देगा और वो हथियारों से लेस होगा। एनीवे, बकरे की माँ कब तक खैर मनाती। होता यह है कि टेन रिंग्स वालों को टोनी पर शक हो जाता है और वो उसे रोकने जाते हैं। दूसरी ओर टोनी का आयरन सूट रेडी हो जाता है। वो इतना डेंजरस होता है कि कोई बुलेट उसे कुछ नहीं कर पाती। टोनी इस सूट के कारण टेन रिंग्स पर भारी पड़ने लगता है, पर इस मारामारी के बीच येनसन मारा जाता है। येनसन की मौत टोनी को अंदर तक हिला कर रख देती है, क्योंकि येनसन के कारण ही टोनी को टाइम मिल पाता है ताकि वो आयरन सूट को पावर दे सके। यहीं से टोनी का हृदय परिवर्तन होने लगता है। खैर, टोनी आयरन सूट को उड़ाकर भाग जाता है और साथ ही साथ वो बचे हुए हथियारों को भी डिस्ट्रॉय कर देता है। भाग निकलने के कुछ ही घंटों बाद यूएसए की आर्मी टोनी को बचा ले जाती है। जनरल रोड्स टोनी की मदद करता है घर वापसी में। पेपर पोट्स टोनी की मदद करती है ये बताकर कि जब वो किडनैप हो गया था तब उसकी कंपनी में क्या-क्या हुआ। टोनी ना अपने घर जाता है और ना ही स्टार्क इंडस्ट्री में। वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाता है और जग जाहिर कर देता है कि अब से स्टार्क इंडस्ट्री में हथियार बनाने का काम नहीं होगा। बस ये बात सुनते ही ओबडाया की दुनिया हिलने लगती है और वो अजीब सा बर्ताव करने लगता है। दूसरी तरफ पेपर पॉट्स एक शख्स से मिलती है जिसका नाम फिल कोल्सन है और वो किसी तो शील्ड नाम की एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करता है। फिल कोल्सन ये जानना चाहता है कि टोनी स्टार्क टेन रिंग्स जैसे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से कैसे भाग पाया, क्योंकि यूएसए की आर्मी को टोनी रेगिस्तान में भटकता हुआ मिला था। आगे हम देखते हैं ओबडाया और टोनी को स्टार्क इंडस्ट्री में, और ये दोनों एक बड़े से आर्क रिएक्टर के पास खड़े होते हैं। ये आर्क रिएक्टर वही है जो हावर्ड स्टार्क ने बनाया था। खैर, यहाँ पर ओबडाया को पता चल चुका है कि टोनी के पास एक छोटा आर्क रिएक्टर भी है। यहाँ पर ओबडाया का इंटरेस्ट आर्क रिएक्टर में कमी होता है, क्योंकि टोनी ने जो फैसला किया था कि अब वो हथियार नहीं बनाने वाला है, इस फैसले का असर पूरी स्टार्क इंडस्ट्री पर पड़ा है। एनीवे, टोनी के दिमाग में अपने आयरन सूट को लेकर कुछ आइडियाज़ है जो वो एक्सप्लोर करना चाहता है। टोनी इस आइडिया को लेकर अपने करीबी दोस्त रोड्स के पास जाता है। वो चाहता है कि रोड्स ही उसके इस नए प्रोजेक्ट को लीड करे, यानी कि रोड्स ही इस आयरन सूट को पहने। दूसरी तरफ कर्नल रोड्स टोनी के इस ऑफर को मना कर देता है, यहाँ तक कि टोनी के इस नए ऑफर को वो सुनता तक नहीं। अब टोनी स्टार्क एक इन्वेंटर है और ऐसे लोगों को रोकना आसान तो नहीं है।
और यही वो कारण था कि टोनी अकेले अपने प्रोजेक्ट पर काम करने लगता है। उसका साथ देने का काम करता है जार्विस। कई बार गिरने पड़ने के बाद टोनी स्टार्क अपना आयरन सूट का सेकंड वर्जन बना ही लेता है। इस वर्जन का नाम मार्क टू होता है और जो टोनी ने गुफा में बनाया था उसका नाम मार्क वन था। अब गुफा की बात कर ही ली है तो टेन रिंग्स की भी कर लेते हैं। इन लोगों को मार्क वन सूट के पुर्जे रेगिस्तान में मिल जाते हैं। कहानी में आगे पता चलता है कि ओबडाया टोनी स्टार्क को उसकी ही कंपनी से बाहर निकालने के चक्कर में है। ऐसा इसलिए है क्योंकि टोनी स्टार्क अब वो प्रॉफिट मेकिंग बिजनेसमैन नहीं रहा जो कि वो हुआ करता था। अब तो टोनी लोगों की भलाई के बारे में सोचने लगा है। एनीवे, आगे पता चलता है टोनी को एक रिपोर्टर से कि गुलमीरा नाम की एक जगह पर टेन रिंग्स वालों ने कब्जा कर रखा है। और दुख की बात तो ये होती है कि टेन रिंग्स के पास टोनी स्टार्क के द्वारा बनाए गए हथियार होते हैं। टोनी स्टार्क इस बात से काफ़ी गुस्सा होता है और उसे ये भी मालूम हो जाता है कि ओबडाया ने ही टेन रिंग्स को हथियार बेचे थे। अब आते हैं पेपर पॉट्स पर, जो टोनी के पुराने आर्क रिएक्टर को गिफ्ट रैप करके टोनी को ही दे देती है। अब आता है वो दिन जब टोनी स्टार्क का गुस्सा अपनी चरम सीमा पर होता है। उसे गुस्सा इस बात का आ रहा होता है क्योंकि टेन रिंग्स जैसे टेररिस्ट ग्रुप उसके ही हथियारों की मदद से मासूम लोगों को दबा रहे होते हैं। और यही वो कारण होता है कि टोनी मार्क टू को पहनकर गुलमेरा चला जाता है और वहाँ जाकर टोनी स्टार्क जो एक्शन करता है वो देखने लायक होता है। वहाँ जाकर वो लोगों को आज़ाद तो करता ही है, साथ में वो स्टार्क इंडस्ट्री के सारे वेपन्स भी डिस्ट्रॉय कर देता है। अब चूंकि गुलमीरा एक वॉर जोन में आता है तो इस कारण यूएसए की नज़र भी इस इलाके पर होती है। आर्मी वालों को हैरानी होती है ये जानकर कि उड़ने वाली ये अनजान चीज़ आखिर है क्या। आर्मी टोनी स्टार्क के मार्क टू सूट पर हमला करती है, पर वो किसी तरह वहाँ से भाग निकलता है। पर टोनी का ये सीक्रेट अब कर्नल रोड्स को पता चल चुका है। आगे हम देखते हैं याजा को, जिसने मार्क वन सूट को असेंबल कर लिया है और तभी उससे मिलने ओबडाया आता है। और तब हमें पता चलता है कि ओबडाया ने ही टोनी स्टार्क को किडनैप करवाया था और उसको ख़त्म करवाने की साजिश भी की थी। पर टेन रिंग्स के याजा ने अपनी कीमत बढ़ा दी और टोनी को अगवा कर जेरिको मिसाइल बनवाने में लगा दिया। एनीवे, ओबडाया के हाथ मार्क वन सूट लग जाता है और वो याजा को भी धोखा दे देता है। ओबडाया मार्क वन को स्टार्क इंडस्ट्री के सेक्टर 16 में रखवा देता है, जहां मार्क वन सूट को अपग्रेड किया जाएगा। टोनी को कहीं से ये बात पता चल जाती है और वो पेपर पोर्ट्स को सबूत लेने के लिए ओबडाया के पास भेज देता है। पेपर सारे सबूत ले आती है और आते वक्त उसे शील्ड के एजेंट कोल्सन भी मिल जाते हैं।
आते हैं ओबडाया पर, जिसे उसके साइंटिस्ट बताते हैं कि मार्क वन सूट को आर्क रिएक्टर से पावर देनी पड़ती है और इसी कारण ओबडाया टोनी के घर जाता है, उसकी छाती में लगा आर्क रिएक्टर ले लेता है। ये आर्क रिएक्टर टोनी ने मार्क टू सूट को पावर देने के लिए बनाया था। टोनी किसी तरह अपने पुराने आर्क रिएक्टर तक पहुंच जाता है और वहाँ उसकी मदद के लिए कर्नल रोड्स भी आ जाते हैं। वहीं दूसरी ओर पेपर पोट्स और एजेंट कोल्सन पूरी फोर्स को लेकर ओबडाया को अरेस्ट करने जाते हैं। अब मरता क्या ना करता, इसलिए ओबडाया मार्क वन सूट को एक्टिवेट कर उसे पहन लेता है। पेपर पॉट्स और कोल्सन की पूरी टीम की जान पर बनाती है, पर तभी टोनी स्टार्क का Iron Man वहाँ आ जाता है और ओबडाया को राइट, लेफ्ट और सेंटर मारता है। एक वक्त ऐसा भी आ जाता है जब लग रहा होता है कि ओबडाया हार चुका है, पर ऐसा होता नहीं। टोनी का आयरन सूट इतनी बुरी तरह डैमेज हो जाता है कि वो मरने ही वाला होता है, पर तभी टोनी पेपर को कहता है कि बड़े वाले आर्क रिएक्टर की पावर को बढ़ा दे और इसी कारण वहाँ एक बड़ा धमाका होता है जिसमें ओबडाया मारा जाता है। कहानी के अंत में टोनी स्टार्क पूरी दुनिया को बता देता है कि वही वो इंसान है जिसने मार्क टू को पहना था और वही वो इंसान है जिसे दुनिया Iron Man के नाम से जानती है। और यहीं पर ये कहानी ख़त्म होती है। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे लिखकर ज़रूर बताएं। मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें। मैं आपको मिलूंगा इसके सेकंड पार्ट में, यानी कि आयरन मैन टू में। तब तक के लिए बाय बाय।